Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? आज Class 3 का My English Reader का जो हमारा chapter है The Canary तो वो आज हम लोग पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं Reading और इस स्टोरी को समख के कि इस स्टोरी में क्या है? यह स्टोरी जो है एक चड़िया है छोटी सी यलो कलर की और एक बच्चा है जिसका नाम है सोमू वो उसकी कैसे देख रेक करता है? पहले कैसे देख रेक करता है? उसका केज पिंजरा साफ करता है, खाना देता है, दाना देता है, उसके साथ खेलता है और बाद में फिर वो change हो जाता है ना उसे खाना देते था ना उसे पिंज़रा साफ करता था ना उसके साथ खेलता था तो ये कुछ ऐसी story है कैसे क्या होता है इस story में हम लोग देखते हैं तो पहले reading करते हैं और देखते हैं क्या है story में Somu's father had given him a wonderful gift on his birthday Somu के पिता ने Somu को एक बहाती wonderful बहाती अच्छा gift दिया Somu को उसके birthday के दिन a little yellow canary क्या दिया उसे एक little yellow canary एक bird जो थी वो उसे gift में मिली Somu named her Molly Somu ने उसका नाम रख दिया Molly Molly sang softly and sweetly Molly जो थी वो बहुती soft और sweet मीठे स्वर में गाती थी At first Somu looked after the bird Starting में Somu उसका बहुत ही ख्याल रखता था देख रहे करता था उस bird का Each day he cleaned her cage हर दिन वो उसका cage पिंजडा साफ करता था Gave her seeds and fresh water उसे कुछ seeds यानि जो दाने bird के लिए होते हैं वो उसे देता था Fresh water देता था ताजा पानी पीने को देता था At tea time चाय के वक्त चाय के वक्त ही गेव her a lump of sugar चाय के वक्त वो उसे एक lump of sugar देता था चो कि एक हम कह सकते हैं कि जो misery होता है misery misery का धिला वो हम कह सकते हैं वो उसे देता था ठीक है Molly was very happy in her case Molly बहुत खुश थी अपने प्रेड़े में Molly's friends were very jealous of her और Molly के जितने भी friends थे यानि जो दूसरे birds थे Molly के friend canary के friend वो लोग उसे जलन करते थे जलते थे, jealous करते थे कि Molly इतने अच्छे जगापे है इतना अच्छा जखाती पीती है सब करती है Somu's friends would come to see Molly every day Somu के भी friend हर दिन Molly को देखने के लिए आया करते थे She would sing sweet songs for them और वो bird जो है उनके मित्र के लिए यानि Somu के जो friends है उनके लिए एक अच्छे अच्छे गीत गाया करती थी मीठे सुर में गाती थी उनके साथ खेलती थी After some weeks कुछ सब्ता के बाद Somu lost interest in Molly Somu को धीरे-धीरे Molly में दिल्चस्पी कम होने लगी अब उसे Molly के साथ उस bird के साथ अच्छा नहीं लगता था Now it was no longer fun to look after her और अब उसका ख्याल रखना भी उसे अच्छा नहीं लगता था One day he did not clean the cage एक दिन वो उसका cage पिंजडा साफ नहीं करता है Another day he did not feed her दूसरे दिन उसे वो खाना भी नहीं देता है उसे feed नहीं करता है कुछ भी खाने को नहीं देता And then और फिर Worst of all सबसे बुरा होता है He forget to give her water वो उसे water भी देना भूल जाता है ठीक है Molly was very unhappy अब Molly जो थी वो bird वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है Sad हो जाती है Somoo loved her no longer And she could not sing Because she was so thirsty Somoo जो था अब उसे प्यार नहीं करता था और वो चिडिया अब नहीं गाती थी क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा Thirsty थी प्यासी थी क्योंकि Somoo उसे water तक नहीं देता था ठीक है She went to her water dish Hoping There might be just a drop of water But there was not any वो फुदकती हुए उस पानी के कटोरी की तरब जाती है जिसमें कभी पानी डाला करता था Somoo सोचती है कि एक drop भी पानी मुझे वहाँ मिल जाए लेकिन वहाँ पे एक drop भी पानी उसे नहीं मिल पाता Tweet tweet called Molly loudly Molly जो है वो tweet tweet करके चिलाती है जोरो जोर से ताकि Somoo उसके तरब देखे But Somoo was busy playing with his new toy gun and took no notice लेकिन Somoo जो है वो अपने एक toy gun के साथ खेलने में बीजी है ठीक है Somoo किसके साथ खेलने में बीजी है एक gun है toy Toy gun ठीक है खेलने के लिए बच्पन में आप लोग भी खेलते होंगे खेलना तो toy gun है ना खेलने वाली बंदूक उसके साथ वो खेलने में busy है ठीक है She cried and her friends felt very sorry for her Tears ran down her face Oh I am in this case and I can't get out of fine food and water for myself She said और उसके friends भी जो थे जो मॉली की जितने भी दूसरे friends थे वो देख करके बहुत ही ज़्यादा निरास होते हैं Sorry feel करते हैं कि वो लोग भी उसकी मदद नहीं कर पा रहे हैं बाहर से क्योंकि मॉली है पिंजडे के अंदर और मॉली अब रोने लगी है आसू जो है मॉली के आखो से निकल पड़े है और विचारी रो रही है पिंजडे के अंदर और कहती है कि मैं तो कुछ कर भी नहीं सकती हूँ क्योंकि मैं इस पिंजडे के अंदर बंद हूँ अगर मैं इस पिंजडे में नहीं रहती तो मैं खुद अपने लिए फूड और वाटर मैं कहीं से ले आती मैं सोमू के उपर depend नहीं रहती कि सोमू मुझे खाना दे पानी दे मैं खुद से अपने लिए खाना पानी ले आती लेकिन मैं कहां बंधू मैं एक बिंडने के अंदर बंधू तो अभी मैं सोमू पर ही depend हूँ वो मुझे देगा तो मैं खाऊंगी पियोंगी नहीं देगा तो मैं ऐसे ही मर जाऊंगी बिचारी रोने लगती है चिर्पी दा स्पैरो वास सेट चू एंड सेट वी विस्ट वी कुड हैल्प यू और स्पैरो जो बाहर एक स्पैरो है वो जो है वो कहता है कि कास हम तुमारी मदद कर सकते हम लोगों को बहुत ही खराफ फील हो रहा है कास हम तुमारी मदद कर सकते तल लिटिल कैनरी ड्रॉप्ट हर लिटिल येलो हेड एंड प्रेट टो गॉड उसके बाद उसके बाद जो वो लिटिल येलो बड है वो बिचारी अपने सर को नीचे करती है और फिर भगवान से प्रात्ना करती है ये भगवान अब मेरा क्या होगा मुझे बचाओ अर्ली नेक्स्ट मॉर्निंग सोमूस मदर केम टू वेक हिम सोमू की मा जो है वो आती है उसे उठाने के लिए सी वास सर्प्राइज वैन सी दिद नॉट स्विट वैज आँने ही इस सर्प्राइज हो जाती है कि क्या होगी यह कुछ नहीं बोल रही और फिर उस पिंड़े के पास जाती है सी 되어 इंटू दा केज पीयर्ड मतलब जाकना देखना सी पीःडड इंटू दा केज केज के अंदर जहाकती है देखती है Molly was lying there half dead Molly जो है वो बिचारी अधा मतलब क्या बोलते है अधमरा आधा मर गई है उस तरीकी का वो गिरी हुई है बस कुछी देर में वो मर जाती Somoo's mother took her out of the cage carefully and stalked her yellow feather Somoo की मम्मे उसे ध्यान से एकदम softly पिंड़े से बाहर निकालती है और उसके फीदर्स को stalk करती है, सहलाती है, हिलाती दूलाती है, she fed the little bird with fresh seeds and water और वो उस little bird को fresh ताजे seeds और water देती है she was very angry with her son और अपने son से, अपने बेटा से वो बहुत गुसा होती है और कहती है, Somoo what a dreadful thing if you can't look after this poor creature you have no right to keep it कहती है, Somoo अगर तुमारे पास time नहीं है तुम इसका care नहीं कर सकते हो इस थोटे से bird का, तो तुमें कोई हक नहीं है इस bird को अपने पास रखने का तुम नहीं रखोगे इसे कह, तो अपने बेटा को डाटती है I am so I am so ashamed of you मुझे तुमें देख करके बहुत सर्महसूस हो रही है मुझे बहुत खराब लग रहा है तुमने ऐसा किया, said the mother Somoo burst into tears and felt sorry Somoo जो है, वो अपने आसू बहाने लगता है और फिल करता है कि उसने जो भी किया है वो गलत किया है, वो भी कहता है कि sorry ममा, मैं अब से ऐसा नहीं करूँगा thereafter he looked after Molly the little canary very well और उस समय से वो जो था Somoo वो उस canary bird का बहुती ज़्यादा खयाल रखता था हमेशा उसे टाइम पे पानी देता था उसका पीड़ा साब करता था और उसके साथ खेलता कुदता भी था तो बच्चो इस story से हमें ये सिक्षा मिलती है कि हमें किसी भी creature को, किसी भी bird animal जो भी pet है हम पालते हैं घर में, उसे हम तभी पाले तभी रखे, जब हम उसकी अच्छे से देखबाल कर सके अगर हमारे पास time नहीं है उसकी देखबाल करने के लिए उसके साथ time spent करने के लिए तो हमारा कोई हक नहीं बनता है कि हम उन्हें बांध के या पिंजडे में अपने घर में रखे इससे अच्छा उन्हें खुले में छोड़ दो वो अपना free रहेंगे, घुमेंगे, फिरेंगे जो मर्जी वो करेंगे अगर आप किसी भी bird को घर पे रखते हो या dog को, cat हो गया या cow है, तो उसका देखरे करना, उसका care करना ये आपके जिम्मेवारी है ठीक है बच्चो, तो ये chapter हम लोगों ने खतम कर लिया है अब question answer की तरह बढ़ते हैं हम लोग सबसे पहले बच्चो, c3 में आ जाओ c3 में हमें क्या करना है tick the correct option to complete the following sentences कुछ sentences दिए गए हैं और correct option में tick करना है तो सबसे पहले first आईए a canary is canary जो है वो क्या है तो वो है a small bird second वाला में tick करेंगी a small bird एक छोटी सी yellow bird है a small yellow bird second number molly was very unhappy sorry molly was very happy with somo because he molly जो थी वो बहुत खुश थी was very happy with somo because क्यों because he took good care of her first वाला पे tick करेंगे because he took good care of her third में आजो somo lost interest in molly because he somo का interest molly में खतम हो गया था अब उसके साथ वो नहीं रहना चाथा क्यों first वाला टिक करेंगे had got a new toy gun क्योंकि उसे एक नया toy gun मिल गया था और उस toy gun के साथ वो खेलने में busy था fourth number पे आजो बच्चो molly was lying half dead because molly जो थी वो आधा अधमरी सी पड़ी हुई थी क्यों क्योंकि last वाला टिक करेंगे third number वाला she had not been fed with food and water टिक है उसे बहुत दिनों से यानि उसे एक दिन पहले से खाना और पानी नहीं मिला था टिक है उसे किसी ने खाना और पानी नहीं दिया था fifth number दिखी what a dreadful thing said somo's mother the dreadful things was that वो बुरा चीज क्या था जो somo ने किया था तो first वारा somo was ignoring molly somo जो था वो molly को ignore कर रहा था उसे उसे कोई भी मतलब नहीं था ठीक है बच्चो तो हमारा ये c3 complete हो गया है देखी अब c4 में आज़ा बच्चो work in groups of four the sentences below tell you the sequence of events in the story देखी नीचे में कुछ events दिये गए हैं जो इस story में हुए हैं जो घटनाए है इस story की वो दी गई है लेकिन वो sequence में नहीं दी गई है यानि जो घटना पहले होई है वो बाद में दिया हुआ है जो बाद में होई है वो पहले दिया गया है तो ये कुछ उपर नीचे करके दिया गया है ठीक है तो एक जो है हमारा देखी किया हुआ है फर्स्ट नंबर पे सोमो's father gave him a canary on his birthday सोमो के बिता ने उसे canary bird उसके birthday पे दिया, यह सबसे पहले हुआ था तो देखिए इसको डाल दिया, one उसके बाद second में क्या हुआ था तो second में क्या हुआ था, in the beginning सोमो regularly gave seeds and fresh water to molly first वाला जो है उसमें second number डालेंगे 2 डालेंगे हम लोग तो इसी तरीके से हम लोग जो पूरा है यह C4 वो complete कर लेंगे जहां जो number डालना है वो हम यहां पे डालेंगे तो सबसे पहले वाले में number 2 डाल देंगे उसके बाद number 3 डालेंगे उसके बाद number 8 फिर number 4 फिर 10 फिर 7 फिर 5 फिर 9 1 and last वाला 6 ठीक है तो यह हमारा sequence है जिस sequence में हम यह डालेंगे बाकि आप लोग यहां देख लेजिए क्या है और बाकि जो question answer है इसके C5 से आगे के वो हम लोग next वीडियो में करेंगे झालेंगे झालेंगे झालेंगे